आज हमारे पास में एक फाइल है securitygroup.tf करके जिसके अंदर हम एक security group बना रहे हैं टेराफॉर्म से जिसका नेम है dave underscore sg और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पास में multiple ingress और multiple egress blocks हैं इस security group के अंदर. जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं बता दूँ कि ingress का मतलब होता है inbound rules और egress का मतलब होता है outbound rules. यानि कि हम AWS पर एक security group बना रहे हैं जिसके अंदर हम multiple inbound rules और multiple outbound rules को open कर रहे हैं. हमारे पहले ingress block के अंदर हम port open कर रहे हैं 443, second वाले के अंदर 22, third वाले के अंदर 8080, और fourth वाले के अंदर 9090, और fifth वाले के अंदर 5990. और same यहाँ पर egress के अंदर भी हम चार अलग-अलग ports को open कर रहे हैं इस security group के अंदर. अब एक बर इस file को save करते हैं और मैं आपको terraform plan command चला कर भी बता देती हूं कि terraform हमारे लिए सारे defined ingress and egress rules को open करते हुए हमारे लिए एक security group dave underscore sg name से AWS पर create करेगा. यह code बिल्कुल सही से work कर रहा है इसमें कोई दिक्कत नहीं है. बट क्या यह code आपको देख कर थोड़ा अजीब नहीं लग रहा है? इसी एक single AWS security group resource में हमारी इतनी multiple lines को cover up कर लिया है. code के अंदर इतने lines of code सिर्फ हमने इसके लिए लिखे हैं. अगर हमें multiple ingress और egress ports को open करना है तो यह multiple nested blocks को हमें बार बार repeat करना पड़ रहा है. जिसके अंदर बहुत सारी information तो सेम ही है, सिर्फ code number ही change हो रहे हैं. बट सिर्फ in port, different different ports number के लिए हमें यह multiple ingress के इस code को repeat करना पड़ रहा है इतनी बार. सेम ingress के case में भी हमें इसको इतनी बार repeat करना पड़ रहा है. तो यह एक standard तरीका नहीं है, ना ही यह code दिखने में इतना अच्छा लग रहा है. एक DevOps Engineer की responsibility सिर्फ Terraform से code लिखने तक की नहीं होती है. उसकी responsibility होती है कि वो एक clean और clear code लिखे. क्योंकि अभी तो सिर्फ हम Terraform को सीख रहे हैं. बट अगर आप सीखने के बाद जब real world में काम करोगे, तो वहाँ पर आपको 1000 lines of code को लिखना पड़ेगा. तो आपको हमीशे दियान रखना होगा कि आप अपने code को proper way में, standard तरीके से, clean और clear तरीके से लिखे. और आपको वो सारे concept भी पता होने चाहिए, Terraform के, जो Terraform हमें functionality provide करता है, जिससे हम अपने code को अच्छे से लिख सके. जैसे कि variables का concept हो गया, locals का हो गया, data source का हो गया, जो हमने last video में सीखा था, और आज जो हम सीखने वाले हैं, वो है dynamic blocks का concept. ये सारे concept आपको देखकर लगते होंगे कि इन में कोई खतरनाप चीज नहीं है सीखने को, बट लेकिन ये सारे help करते हैं हमें हमारे code को एक standard तरीके से लिखने में. तो हमें भी तो ये सब चीजें पता होनी चाहिए ना, कि किस तरह से हम हमारे code को एक real world में जैसा काम आने वाला code है, उस तरह से लिख सके हैं, तो इसी को सीखने के लिए चलते हैं, और आज का हमारा concept जो की है dynamic blocks के बारे में, उसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं, सीखना इंस्ट्रक्ट कर सकें, यानि कि जो जो भी ऐसे blocks हैं, जो बारवार रिपीट हो रहे हों, जैसे कि ये हमारा ingress का block, जिसमें बहुत सारे information तो सेमी है, सिर्फ port number सी change हो रहे हैं, तो ऐसे blocks के लिए हम dynamic block बना सकते हैं, जिसमें ये सारा जो change होने वाली information है, जैसे कि port number, वो हम dynamically pick कर लेंगे, और बाकी सारे information सेम रहेगी, और हमें इतने सारे blocks का भी use नहीं करना होगा, सिर्फ एक block के अंदर ही हमारा काम हो जाएगा, सेम, इसको भी आप वापस से आप variables, locals, जो हमने हमारी पिछली वीडियो में concept सीखे हैं, उन्हीं की तरह सोच सकते हैं, इसको समझने के लिए कि जिस तरह से हम उनके अंदर एक repeatable value या expression को एक central जगा पर लिख देते थे code के अंदर, और फिर हम जहां पर भी use करना होता था, उनका नीम use कर लेते थे, और अपने code को एक standard तरीके से लिखते थे, सेम, उसी तरह से dynamic block के अंदर हम एक repeatable nested blocks को जो बार-बार use हो र उनका एक single block बना सकते हैं, dynamic block का use करके, इसको हम और आगे practically समझते हैं, तो आपको और better तरीके से समझाएगा कि ये काम कैसे करता है, अगर आप dynamic blocks की documentation को भी refer करोगे, तो वहाँ पर भी आपको बहुत सरे information मिलेगी, जहां पर यही कहा गया है कि repeatable nested blocks को हम dynamic block की help से dynamically construct कर सकते हैं, और dynamic blocks हमारे resource block के अंदर, data block के अंदर, provider block के अंदर, और provisional block के अंदर use हो सकते हैं, यहाँ पर आपको बहुत सारे examples भी मिल जाएंगे, कि किस तरह से अलग-अलग resources के अंदर, एक repeatable nested block को dynamically construct किया जा सकता है, तो अब हम वापस से चलते हैं, हमारे VS code के अंदर, और हमा blocks को security group resource के अंदर dynamically construct करते हैं, और सीखते हैं कि किस तरह से यह use हो सकता है, dynamic blocks का use करें, उससे पहले हम सबसे पहले, दो variables बना लेते हैं, एक incoming ports के लिए, और एक outgoing ports के लिए, variable का नाम हम रख लेते हैं, ingress underscore ports, और egress वाले के लिए हम रख लेते हैं, ingress underscore ports, दोनों variables का टाइप होगा list of numbers, और दोनों को हम default के अंदर, ingress and egress के respective port numbers, जो हमने security group वाले resource के अंदर define किये हुए हैं, उनको ऐसे value दे देंगे, तो हमारे दोनों variables declare हो चुके हैं, अब बात आती है, इन ingress और egress वाले blocks को dynamically construct करने के, तो dynamic block का use करने के लिए आपको syntax लिखना होगा, dynamic, और उसके बाद आता है name, और जैसे कि अभी हम ingress वाले block को dynamically construct करना चाहते हैं, तो name आपको यहाँ पर लिखना होगा, ingress, उसके बाद आता है content, और content का block के अंदर, यानि कि content के block के अंदर आता है, वो सारा content जो बारबार repeat हो रहा है, जैसे कि यह हमारा ingress block के अंदर जो content है, उसको हम यहाँ पर copy करके paste कर सकते हैं, तो यह हमारा content वाला block हो गया, अब जैसे कि हम इन सारे ingress port numbers के लिए incoming traffic को अलाव करवाना चाहते हैं, इस security group के अंदर, तो हमें इस dynamic ingress block के अंदर use करना होगा for each loop, और उसके आगे आएगा हमारा वो variable var.ingress underscore ports, इस line का मतलब हुआ कि हमारा जो यह variable है, ingress underscore ports, वो एक list variable है, जिसके अंदर 5 port numbers हैं, और इन सभी के लिए हम incoming traffic अलाव करवाना चाहते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर for each loop का use किया हुआ है, ताकि यह for each loop एक-एक element को उस list से pick करें, और उन सभी के लिए यह dynamic block को run करें, ताकि सभी port numbers के लिए incoming traffic इस security group के अंदर अलाव हो सकें, और जब यह dynamic block run होगा for each loop के साथ, तो यह कुछ इस तरह से दिखेगा, यह बिलकुल run होने के बाद में ऐसा ही होगा, जैसे हम अभी लिख रहे थे, एक-एक ingress block को repeat करके, और for each से जो value आ रही है, यानि कि जब for each loop चलेगा और जो value list variable से pick करेगा, उसको यहाँ पर हमें content के अंदर from port and to port के अंदर भी देना होगा, जैसे हम manually लिखते हैं उसी तरह से, बट जैसे कि हमने यहाँ पर dynamic block ingress के लिए construct किया है, तो यहाँ पर जिससे value आएगी, उससे लेने का तरीका यहाँ पर थोड़ा ध्यान देकर आपको समझना होगा, यहाँ पर हमारे पास list से value लेने के दो तरीके हैं, पहला, या तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं ingress.value, ingress इस dynamic block का name है, और for each से जो value आ रही है, हम उसी को यहाँ पर use करना चाहा रहे हैं, तो इसी लिए हमने यहाँ पर लिखा है ingress.value, यह हमारे port numbers की value होगी, जितनी बार यह उस list variable पर loop करेगा, और variable से value को pick करेगा, इसलिए हमने यहाँ पर ingress.value लिखा है, और यह dynamic block फिर उन सभी values के लिए, यह ingress block को construct करेगा, जैसे एक बार port 43 के लिए, second time 22 के लिए, और सेम आगे सारे ingress port numbers के लिए, तो हमने from port and to port में लिख दिया है ingress.value, यह हमारा पहला तरीका है, जितनी बार यह for each loop चल रहा है, और जिस जिसके लिए चल रहा है, उसकी value को यहाँ पर लेने का काम करेगा, ingress.value, इसके अलावा अगर आप ingress.value यूज नहीं करना चाहते हैं, तो आप dynamic block के अंदर एक iterator का भी यूज कर सकते हैं, जो name आप देते हैं, वो name कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर अभी हमने ports दिया है, क्योंकि यहाँ पर हम ingress के port numbers की बात कर रहा हैं, ठीक है, और अब हम from port और to port जो content के अंदर लिखा हुआ है, वहाँ पर हम लिख सकते हैं, ports.value, यानि कि अगर हमने dynamic block के अंदर iterator का यूज किया है, तो उसका जो name है, उसके आगे dot value करके भी हम सारे port numbers को pick कर सकते हैं, उस variable से, यह हमारा दूसरा तरीके है, variable से value लेने का और content के अंदर यूज करने का, तो इस तरह से यह हमारा dynamic ingress का block complete हो चुका है, इस तरह से कुछ यह लिखा जाता है, I hope आपको यह समझ में आया होगा, थोड़ा complex है यह समझना, बट मैंने पूरा try किया है कि आपको simple से simple तरीके से समझा सकूँ, फिर भी अगर आपको कोई भी doubt है, तो प्लीज हमें comment section में बताए, अब जैसा कि हमने ingress के लिए dynamic block को construct किया है, उसी तरह से हम same ingress के लिए भी dynamic block को construct करेंगे, उससे पहले मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपने अभी तक वीडियो को like नहीं किया है, तो प्लीज लाइक करें, चैनल को subscribe करें, लाइक करने में कोई कंजूसी ना करें, आपका like और चैनल को subscribe करना ही हमें motivation देता है, कि हम आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बना कर जल्दी से जल्दी लेकर आएं, तो प्लीज दिल खोल कर like करें और चैनल को subscribe करें, अब बात आती है, इग्रेस के लिए dynamic block को construct करने की, तो जैसे कि हमने इग्रेस के भी सारे port numbers के लिए एक list variable बना ही रखा है, egress underscore ports नाम से, उसी का use हम यहाँ पर करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे dynamic और इस बार हमारे dynamic block का name होगा egress, उसके बाद हम यहाँ पर use करेंगे same for each loop, और जो हमारा list variable है, उस पर यह for each loop हम चलाएंगे, यानि कि for each के आगे लिखेंगे var.variable का name egress underscore ports, और इस dynamic block के अंदर हम iterator का use नहीं कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर content के अंदर from port और to port के अंदर value को लेने के लिए port numbers की, हम लिखेंगे egress.value, तो इस तरह से हमारा egress block construct हो चुका है, और इसके साथ साथ ही हमारे दोनों dynamic block ingress के लिए और egress के लिए ready हैं, अब एक बार इस file को save करते हैं, और run करते हैं terraform apply command, तो terraform apply command run होने के बाद आप उसके output में देख पा रहे होंगे, कि ये हमारे लिए एक security group create कर रहा है, dave underscore sg name से, जिसके अंदर ये हमारे लिए five ingress के port numbers को लेकर inbound rules को open कर रहा है, और साथ साथी port egress के port numbers को लेकर outbound rules को open कर रहा है, ये सारे वही port numbers हैं जो हमने code के अंदर define किये हैं, एक बार हम इसको apply कर देते हैं और apply को complete होने देते हैं, और फिर console पर जाकर देखते हैं कि क्या हमारा ये security group जो हमने ingress और egress rules दिये हैं, उनके साथ बन कर आता है या नहीं, तो apply कंप्लीट होने के बाद आप console पर देख पा रहे होंगे कि हमारा एक security group बन गया है, डेव अंडर स्कॉर एस जी नेम से, और उनके अंदर 5 ingress के port numbers हैं, ये वही port numbers हैं जो हमने code में दिये थे, और साथ-साथ ही इस security group में चार egress के port numbers भी हैं, और ये भी वही हैं जो हमने हमारे code में दिये थे, तो इस तरह से आज हमने dynamic blocks का use करके, एक security group terraform से बनाया, और उसमें multiple ingress और egress ports को open करवाए, आज एक नया concept सीखा है, जो real world के अंदर use होता है, I hope आपको ये concept समझ आया होगा, topic थोड़ा complex था, बट आप जितनी हो सके practice करें, इसको use करके देखें, कोई भी कही भी दिक्कत हो, तो हमें comment section में जरूर बताए, अगर आप Kubernetes भी सीखना चाहते हैं, तो Kubernetes की playlist भी हमने बना रखी है, आप उसे भी check out कर सकते हैं, पाकि यहीं इस वीडियो को end करते हैं, और मिलते हैं next video के अंदर, और भी शानदार topics के साथ में, Thank you!